पर रोक लगाओ, रोक लगाओ, रोक डीजल पेट्रोल का दाम कम करो, कम करो, कम करो।
नमस्कार, आप देख रहे हैं dtvbharat और मैं हूं आपके साथ ऋतिक। आज 26 जुलाई है और 26 जुलाई यानी कि आज बिहार विधानमंडल का मॉनसून सत्र शुरू हो गया है। लेकिन पहले दिन ही सत्र बड़ा हंगामेदार रहा और सत्र हंगामेदार इसलिए भी रहा क्योंकि विपक्ष के पास कई मुद्दे, जिसे लेकर आज एक बार फिर विपक्ष सदन पहुंचा और विपक्ष के माननीय सदस्य ने वहां पर हंगामा शुरू किया और उसको देखते हुए सदन की कार्यवाही को स्थगित कर दिया गया है। कल यानी कि 27 जुलाई के सुबह 11 बजे तक के लिए विधानमंडल की कार्यवाही स्थगित है। लेकिन इस बीच आपको बता दें कि तमाम लोग वहां पहुंचे। इस बीच बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी विधान परिषद पहुंचे, जहां पर विधान परिषद के कार्यकारी सभापति अवधेश नारायण सिंह ने उनका स्वागत किया, उन्हें फूल गुलदस्ता दिया और उसके बाद सीएम का स्वागत किया। इस मौके पर बिहार के उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद और उनके साथ साथ बिहार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी भी मौके पर मौजूद रहे मुख्यमंत्री के साथ। तो आपको बता दें कि अब सदन की कार्यवाही को स्थगित कर दिया गया। आपको बता दें कि इससे पहले भी एक दिन पूर्व विपक्ष एकजुट हुआ था। Patna में राबड़ी आवास पर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव की अध्यक्षता में बैठक बुलाई गई, जिसमें तमाम विपक्षी नेता मौजूद रहे, विपक्ष के विधायक मौजूद रहे और रणनीति पर चर्चा की गई कि किस तरीके से मॉनसून सत्र में काम करना है, किस तरीके से चीजों को सरकार के समक्ष रखना है। आपको बता दें कि जब आज विधानमंडल की कार्यवाही शुरू हुई तो विधानसभा के अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा ने सबसे पहले सबको सोमवार की शुभकामनाएं दी, क्योंकि यह सावन का पहला सोमवार है और उन्होंने कहा कि आज बहुत ही सुखद दिन है, बहुत ही अच्छा दिन है और आज के दिन कार्यवाही शुरू हो रही है। और उन्होंने सबसे यह भी कहा कि हंगामेदार ना हो, शांतिपूर्ण तरीके से सदन को चलाया जाए, सदन की मर्यादा का पालन किया जाए। तो वहीं दूसरी तरफ विपक्ष के नेता, विपक्ष के विधायक और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव, जो बजट सत्र के वक्त पिछले साल बिहार विधानसभा 2020 में जब विपक्षी विधायकों के साथ बदसलूकी की गई सदन के अंदर, उसको लेकर भी नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा की कार्रवाई पर सवाल उठाए। उन्होंने कहा कि दो तीन पुलिसकर्मी को सजा देने से कुछ नहीं होगा, बड़ी मछलियों को पकड़ना जरूरी है। तो आपको बता दें कि अब सदन की कार्यवाही को स्थगित कर दिया गया है कल 11 बजे तक के लिए, यानी कि 27 जुलाई के 11 बजे सुबह तक के लिए सदन की कार्यवाही स्थगित, उसके बाद फिर कार्यवाही की जाएगी। पांच दिन का ये सत्र है, मॉनसून सत्र, और इसे हंगामेदार न रखते हुए लगातार लोग ये अपील भी कर रहे हैं कि शांतिपूर्ण तरीके से सदन को चलाया जाए और अपने मुद्दों को रखा जाए। फिलहाल खबरों में इतना ही, बने रहिए dtvbharat के साथ। नमस्कार।